Welcome to News बावीटूप चैनल ज्हांस तो हम बात करने वाला है UP पुलीष 2020 के बारे में ज्हांस तो आप लोगों को बत्ताने वाला हूँ कि क्या UP पुलीष 2020 में बने भरती आएगी या नहीं जहांस तो सच या जूट जहांस तो सो परसेंट विश्वसीने सटी के वं सत्य जानकरी के साथ मैं इस वीडियो को ले करा हूँ आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और पहले बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जूट दबा ले जिससे की आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिलता रहे हैं जांस तो यूपी पुलिस एसाई की compatible और कोस्टेबल की 5000 जो पोस्टे चर्चाय में आ रही है कि क्या वह है 2020 में आने वाली है यह नहीं उसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले है जांस तो वीडियो को लास्त ब्लाइब को ये वीडियो को स्किप ना करे सो परसेंट विश्वसनिय सटी के सत्य जनकरी के साथ में इस वीडियो को लेकर आऊँ आपको सच या जूट आपको पता चल जाएगा कि क्या 2020 में UPSI 5500 और कोस्टेबल 51,000 वेकेंसी आने वाली है या नहीं या स्टो complete detail में इस वीडियो को बनाया है प्लीज वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें साथ में इस वीडियो को जाज जाज़ादा शेयर करें चैनल को subscribe ने के तो प्लीज चैनल को subscribe कर ले तो चलते हैं वीडियो की तरफ जमस्तो सबसे पहले यहां पर UP Police Costable यानि UPP Costable के बारे बात कर लेते हैं 2020 के बारे में Only Costable के बारे बात करें पहले उसके बार हैसाई के बारे बात करेंगे यहां पर 59,000 जो पोस्टे है वो आपने देखा भी होगा कई बार जो है कि एड़टाइजमेंट आ चुकी है कि 50,000 वेकेंसी आने वाली है सियम योगिया दित्तनात ने भी बोला है कि 50,000 वेकेंसी आने वाली है अब आपको पूरी परकिरिया पूरी टिटेल में आपको समझाने वाला हूं कि आने वाली है यह नहीं आने वाली है क्या होने वाला ह आप लोगों को जैसा पता ही है कि इससे पहले जो है 41,520 आपकी जो बरती है, वो आपकी कब आई थी? वाई थी 14 जनवरी 2018 को, 14 जनवरी 2018 में इसका नोटिफिकेशन निकला था, उसके बाद आपका एक्जाम कब हुआ था? वो अक्टूबर में आपका एक्जाम हुआ था, अक्टूबर में आपका जो एक्जाम हुआ था, अक्टूबर में एक्जाम होने के बाद फिर क्या हुआ उसके बाद आपका जो है अप्रेल मई यानि कि मई और जून में आपका 2019 में आपका रिजल्ट आ चुका था उसके बाद आपका जून और जुलाई सभी कंडिडेट प्रसिक्षन को चले गए थी जून जुलाई में यहां पे उनका प्रसिक्षन हुआ था यानि कि ट्रेनिंग चली थी और अब उनकी हाली में ट्रेनिंग कंप्लीट होने वाली जयांस तो यानि जनवरी 2018 में बर्ति निकली थी और उसके बाद यहां पर अब आपका नवंबर में यानि दिसंबर में आपका पूरा परसिक्षन हो चुका है यानि कि जून जुलाई में यहां पर परसिक्षन के लिए गए थे तो यहां तक का आपका जो है डेड़ साल इस बर्ति को लग चुका है 1520 बर्ति में एक और बात आपको बता देता हूँ कि 1520 बर्ति में 7000 रिक्त पद भी रह चुके है कोट में उसका केस चला हुआ है कल जो है उसकी सुनवाई है मैंने इस पर एक वीडियो बनाई थी आप जो है उसको देख ले और चैनल को सस्क्राइब भी कर ले ऐसी अपडेट आपको मिलती रहेगी जैसे कि यहां पर सेकिंड जो बर्ति थी आपकी उसमें नोटिफिकेशन निकला था 16 नोवंबर 2018 में आपका जो है यहां पर नोटिफिकेशन निकला था उसके बाद 27 और 28 जनवरी में आपका यहां पर एक्जाम कराया गया था और नोवंबर 2018 में यहां पर जो है रिजल्ट गोशित कर दिया गया है और उसके बाद जो है यानि कि अभी जो है training center खाली नहीं है PSC वाले training के लिए चले गए है यहां के जो है आपको जो civil वाले जो training कर रहे थे वो training कर चुके है लेकिन फिर भी अप PSC वालों को बेज दिया गया है training अभी भी जो है यहां पे center खाली नहीं है तो जब तक कि 6 मैंने इन PSC वालों के complete नहीं हो जाते आप लोगों को training पर नहीं बेज़ा जाएगा यानि कि कहने का मतलब यह है कि 9560 वाली जो बरती है उनके जो candidate है वो आपका जो है प्रेल मैं जुलाई अप्रेल मैं और जून में ही training पर जाएगे अप्रेल मैं जून में ही training पर जाएगे जब तक कि इनका प्रेल से लेकर जून तक आप training पर जाने वाले हो तो अब बात बता देता हूँ कि 9560 वाली बरती में भी यहाँ पर लगबग 1.5 यानि कि यहां पर भी किएड़ साल लग जाएगा जा बहुत तो अब आने वाली जो वेकेंसी है 2020 में उसमें भी डेड़ साल लगने वाला है आप लोग तैयारी कीजिए और आपको बता देता हूँ कि जब भी कोई भरती निकली है उसके पूरे complete होने पर ही कोई नई भरती नहीं निकली है जब तक कि वो परकिरिया में रहती है यानि कि आप training पर जाने वाले होके फरवरी जनवरी में आपको जो है इस vacancy को आपको जो पूरी में आपका जो है 51,000 जो कोंश्टे वाली की भरतिया उसका notification आ जाएगा आप चाहे तो इससे नोट कर ले और अपनी तैयारी करते रहे फिर मत कहना कि News बाबा यूटूब चनल ने हमें बताया था और हमने इसकी तैयारी भी नहीं की और हमने जो है इसको अच्छे से भी नहीं लिया जिया तो 100% जो है नई vacancies आने वाली है और इसमें भी 50,000 जो पोश्ट आने वाली है इसमें भी तेड़ साल लगने वाला है जैसा कि अभी सभी बरती में लगा है उसी परकार से भी ही तेड़ साल लगने वाला है क्योंकि UP की कोई भी vacancy हो उसमें टाइम तो लगने वाला है तो आप लोगों से बता देता हूं कि ये जो है 51,000 जो कोश्ट जेवाली की भरती आने वाली है वो बिल्कुल सच है जनवरी के लास्ट में या फैबुरी में जो है आपकी 5000 पोश्ट निकलने वाली है आप लोग तयारी कीजिए फिजिकल की भी साथ की साथ लिखित पर लिक्सा की भी आप तयारी करते रहिए आपको पता ही है मैंने आपको बता ही दिया कि कंप्लीट होने में बर्ति को टेट साल लगने वाला है अब बात करते हैं आप यूपी पुलिस SI के बारे में आपको पता है यूपी पुलिस SI की जो है 500 पोस्ट के बारे में टेली जो है न्यूज में भी आपको देखा होगा कि कभी जो है बताते हैं कि टल गई है कभी कहते हैं कि आने वाली है जा उस तो फिलहाल तो जो है ये भरती टल गई है रद नहीं हुई है टल गई है यानि कि अभी जो है एक दो महीनास के आने के चांसिस नहीं है इसको टाल गया है कुछ कारणों को देखते हुए यह जो भरती है आपकी अप्रेल है अप्रेल महीने में लगबग जो है मोशली आ जाएगी अप्रेल से जून तक आपकी यह भरती भी जो है आपकी 55 SI की आने वाली है जास्तो आपको पता ही है इससे पहले आप नोटिफिकेशन आपको क त्यारिक करते रहे जो candidate UP Police SI की त्यारी कर रहा है वो मच छोड़े बिल्कुल भी जो है ह्सको मच छोड़े सिर्फ continue त्यारिक करते रहे क्योंकि फ़र्ती 100% 2020 में आने वाली है आप लोग जो है अच्छे से त्यारी लगता है तो आप 6 मीने अच्छे से प्रिपेरिंग करें अच्छे से त्यारी करें जिससे कि आपका स्कूर अच्छा बन सकें तो आपके नपर चैनल पर नहीं है तो पीली खलाइब कर LIVE सब्सक्राइब कर उसके साथ साथ टेलिग्राम ग्रूप भी जोइन कर ले तो मिलते हैं को एच्छी दूजे साथ तब तके लिए जाहें